द हंगर प्रोजेक्ट एवं आस्था संस्थान के तत्वाधान में दो दिवसीय महिला कार्यशाला का सायो का खेड़ा में हुआ आयोजन। महिला जनप्रतिनिधियों को सबकी योजना सबका विकास की दी जानकारी। आस्था संस्थान एवं द हंगर प्रोजेक्ट के तत्वाधान में दो दिवसीय गैर आवासीय बैठक का आयोजन सायो का खेड़ा ग्राम पंचायत भवन में किया गया। इस बैठक में कुल सात पंचायतों के 20 महिला जनप्रतिनिधियों ने भाग लिया। आस्था संस्थान के भवानी शंकर पालीवाल ने महिला जनप्रतिनिधियों को सबकी योजना सबका विकास के अंतर्गत भौतिक एवं मानव विकास से जुड़े मुद्दों को कैसे प्राथमिकता के आधार पर प्रस्ताव में लिया जाए एवं स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार, साफ सफाई आदि जैसे मुद्दों पर विस्तार से समझ विकसित की गई। साथ ही महिला जनप्रतिनिधियों को बताया गया कि ग्राम पंचायत की पाक्षिक बैठक में आप सभी को महिला हिंसा से जुड़े मुद्दों को लेना चाहिए। संस्थान कार्यकर्ता वीणा माली और प्रीति श्रीमाली ने कोरोना वायरस महामारी के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए जनप्रतिनिधियों को मास्क, सैनिटाइजर व सामाजिक दूरी बनाए रखने तथा आवश्यकता पड़ने पर ही घर से बाहर निकलने एवं स्वयं की सुरक्षा स्वयं को ही करनी है, इसको लेकर विस्तार से जानकारी दी गई। संदर्भ व्यक्ति द्वारा महिला जनप्रतिनिधियों को सबकी योजना सबका विकास के तहत जीपीडीपी क्या है एवं जीपीडीपी के मुख्य आयामों के बारे में विस्तार से समझ विकसित करते हुए महिला जनप्रतिनिधियों को बताया गया कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन में अनुच्छेद दो सौ छः के तहत पंचायती राज के अंतर्गत वर्ष 2021-22 में सबकी योजना सबका विकास का ध्यान रखते हुए पंचायती राज संस्थाओं में ग्राम पंचायत को वार्षिक कार्य योजना बनाने का प्रावधान दिया गया है। ग्यारहवीं अनुसूची के तहत ग्राम पंचायतों को हस्तांतरित उनतीस विषय में समझ बनाते हुए बताया गया कि जीपीडीपी में उनतीस विषय को कैसे प्राथमिकता से अपने कार्यकाल के दौरान लेकर कार्य किया जाएगा। साथ ही एसडीजी के सत्रह गोल्स के बारे में भी अवगत कराया गया और महिला सभा, वार्ड सभा, ग्राम सभा तथा सामाजिक अंकेशन व स्थायी समितियां एवं पंचायतों को मुख्य रूप से हस्तांतरित पांच विभागों के बारे में विस्तार से चर्चा करते हुए ग्राम पंचायत के वार्षिक बजट की प्रक्रिया के बारे में महिला जनप्रतिनिधियों की समझ विकसित की गई। कार्यशाला में सभी महिला जनप्रतिनिधियों को राज्य एवं केंद्र वित्त आयोग से ग्राम पंचायतों में हस्तांतरित राशि के बारे में अवगत कराया गया। अपनी निजी आय कहां से बढ़ा सकते हैं, इसके बारे में समझाया गया। ग्राम पंचायतों का वार्षिक बजट कैसे तैयार किया जाता है, बजट संबंधित तकनीकी शब्दों एवं जेंडर बजट क्या होता है व आय व्यय की जानकारी विस्तृत से दी गई। बजट से संबंधित महिला जनप्रतिनिधि की अपनी ग्राम पंचायत में क्या भूमिका होती है, इसके बारे में जानकारी दी गई। कार्यशाला में फिल्म हिवड़े बाजार देखकर एक आदर्श गांव के बारे में सभी ने एक समझ बनाई।